टेक सम्थिंग इन वन स्क्राइड इस इडियम का मतलब होता है तो डेल विथ प्रोब्लम और डिफिकल्टी कामली बहुत ही काम होकर बहुत ही सांत मन के साथ किसी भी प्रोब्लम या डिफिकल्टी को सॉलो कर देना and not to allow it to influence what you are doing और उस प्रोब्लम या डिफिकल्टी को allow ना करना आपके उपर किसी प्रकार का influence करने से आपके उपर किसी प्रभाव का प्रभाव पढ़ने से उधारन के तोर पर जब भी आपके लाइफ में कोई भी प्रोब्लम या डिफिकल्टी आती है और उसको सांत मन के साथ आप उसको सोलो कर देते हैं और उस problem या difficulty का आपके उपर कोई भी influence या प्रभाव नहीं पड़ता है तो उस situation में take something in one stride इस idiom का यूज होगा उदारन के तोर पर when you become a politician जब आप एक politician राजनेता बन जाते हैं यूज सून learn to take criticism in your stride आप बहुत ही जल्दी सीख जाते हैं कि criticism का मतलब होता है आलोचना जब भी आप politician बन जाते हैं तो आप बहुत जल्दी सीखते हैं कि आलोचना जो अब आलोचना अगर आपकी कोई आलोचना करता है तो वो एक तरह की difficulty या problem हो गई तो उस problem या difficulty को उस criticism को उस आलोचना को आप किस तरह से सांत मन के साथ कामली किस तरह से सोल करते हैं और उस आलोचना का आपके उपर कोई भी असर नहीं होता है तो इसलिए कहा जाएगा कि you should learn to take criticism in your stride मतलब आलोचना को आप जहल जाते हैं उसका कोई भी प्रभाव आपके उपर नहीं पड़ता है second example है you should you have to learn how to take criticism in your stride आपको यह सीखना होगा कि criticism का सामना कैसे करे criticism जो कि एक problem या difficulty है उसको follow कैसे करे सांत मन के साथ if you want to be successful in this business अगर आप इस business में सफ़ल होना चाहते हैं तो